ऊँट जो रेगिस्तान में 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ सकते हैं, इनकी सवारी करना एक बहुत ही प्यारा एहसास होता है गाइज। इसके बच्चे बहुत क्यूट होते हैं। और ऊँट कैक्टस यानी कांटा वाला पत्ता खाता है, यहाँ तक कि ये सांप को भी खाते हैं गाइज। और इसका कारण है इनकी एक बीमारी, जिसे ठीक करने के लिए या तो इंसान इन्हें जिंदा सांप को खिला देते हैं या फिर ऊँट खुद ही सांप को खा लेता है। गाइस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर।